हेलो एवरीवन, ये जो न्यूज़ है वो रीट एग्जाम से रिलेटेड है। रीट एग्जाम के लेवल वन में, मतलब वन से फिफ्थ क्लास तक के टीचर बनने का जो लेवल वन है उसमें बीएड अभ्यर्थी और बीएसटीसी अभ्यर्थियों के बीच में क्लैश चल रहा था, जिसमें हाईकोर्ट ने बीएड अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया है। मतलब नौ लाख बीएड अभ्यर्थी जो है वो रीट लेवल वन से बाहर हो गए हैं और अपना हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है बीएसटीसी अभ्यर्थियों के पक्ष में कि वन से फिफ्थ क्लास तक के जो टीचर हैं वो सिर्फ और सिर्फ बीएसटीसी अभ्यर्थी ही बन सकते हैं। अब प्रॉब्लम क्या है, ये जो विवाद है वो किस तरीके से क्रिएट हुआ उसको हम समझते हैं। 28 जून 2018 को एनसीटीई ने एक आदेश पास किया। उन्होंने बोला कि वन से फिफ्थ क्लास तक के टीचर बनने के लिए अगर कोई पर्सन जिन्होंने बीएड की डिग्री कर रखी है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। सिर्फ और सिर्फ अगर वो टीचर बन जाते हैं तो उनको छः महीने के अंदर एनसीटीई द्वारा प्रारंभिक शिक्षा में जो छः महीने का ब्रिज कोर्स होता है वो कंप्लीट करना होगा। अब इसको लेकर के जैसे ही रीट की वैकेंसी आती है, लेवल वन को लेकर के जो बीएड अभ्यर्थी हैं वो हाई कोर्ट चले जाते हैं। हालांकि जो गवर्नमेंट है वो उनको इस तरीके की अलाउ नहीं करती है, लेकिन वो हाई कोर्ट चले जाते हैं और हाई कोर्ट उनको अलाउ करता है कि आप एंट्री ले सकते हो। एग्जाम दिया जाता है और एग्जाम देने के बाद में जो बीएसटीसी अभ्यर्थी है वो भी इस मुद्दे को हाई कोर्ट में लेकर के जाते हैं कि हमारे लिए रिजर्व है, हमारी जो सीटें हैं उनके ऊपर बीएड अभ्यर्थी जो हैं वो अपना क्या कर रहे हैं, एक तरीके से दावा कर रहे हैं। अब जो हाई कोर्ट है उसने फैसला सुनाया है बीएसटीसी अभ्यर्थियों के पक्ष में। हालांकि इसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि देखो, जब हाई कोर्ट ने फैसला दिया था बीएड अभ्यर्थियों के पक्ष में, उस समय भी सरकार इसको चुनौती दे सकती थी हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में, और ये जो फैसला रद्द हो सकता था और ये विवाद हो ही नहीं सकता था। अब आगे क्या रास्ता है बीएड वालों के लिए, वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सीधी सी बात है। लेकिन ये जो प्रेजेंट टाइम में जो भर्ती चल रही है उसके ऊपर क्या इफेक्ट होगा, उसके ऊपर इफेक्ट ये होगा कि इकतीस हजार पदों पर रीट की भर्ती चल रही है, जिसमें जो लेवल सेकंड है वो तो इजीली हो जाएगा, क्योंकि लेवल सेकंड में नाइन्टी परसेंट जो है वो तो आपके अंकों का, रीट के अंकों का वेटेज जुड़ेगा और टेन परसेंट जो है वो आपकी स्नातक का, ग्रेजुएशन के जो अंक है उसका वेटेज जुड़ेगा। इसके आधार पर लेवल सेकंड में कोई इशू नहीं है, बीएड वाले वहां पर अपना जो भी नंबर है वो सबमिट करेंगे। प्रारंभिक शिक्षा विभाग बीकानेर जब इसकी वैकेंसी निकालेगा तो उसको फिल करके ईजिली उनकी वैकेंसी हो सकती है। लेकिन लेवल वन में जब तक सुप्रीम कोर्ट से या इसका कोई फाइनल रिजल्ट निकल करके नहीं आता तब तक इसके ऊपर कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। रीट के एग्जाम के बारे में यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी हैं वो ये बोल रहे हैं कि बहुत ही लंबा प्रोसीजर हो गया है इस एग्जाम को लेते हुए। 2019 में इसकी घोषणा हुई थी और अब तक 2021 भी खत्म होने वाली है, लेकिन फाइनल इसका कोई भी रिजल्ट नहीं आया है। तो गवर्नमेंट को ये क्लियर करना चाहिए कि कोई भी इशू क्रिएट होने से पहले, उसके पहले ही उसमें जो भी ऐसे लूप होल्स हैं उनको, उन गैप्स को फिल करने की कोशिश करें, ताकि जो कैंडिडेट्स हैं उनको लॉन्ग टर्म तक किसी एक वैकेंसी के ऊपर डिपेंड ना होना पड़े। तो ये हमने रीट लेवल से रीट का जो एग्जाम है उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपके साथ में शेयर की। Okay, thank you.